सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Computer Revival को और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप C, C plus plus, Python और जावा के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उनसे अपडेट हो सके।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम maximum occurring character in a string को फाइंड करना देखेंगे जावा में। ये हम सिंपल तरीका से देखेंगे, इसके बाद हम हैश मैप के थ्रू देखेंगे जो डेवलप होगा। इसको हम लॉजिक बनाने के लिए समझेंगे कैसे हम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम एग्जांपल से समझते हैं। हम यहाँ दो पॉइंटर यूज करेंगे। पहला मेरा फॉर लूप जो आउटर फॉर लूप होगा वो आई से होगा और दूसरा फॉर लूप होगा मेरा जे से। फर्स्ट पॉइंटर क्या होगा, एक स्टेप जाएगा, यानी जब डब्लू पे होगा तो सेकंड पॉइंटर क्या करेगा, जे वाला पॉइंटर स्टार्टिंग टू लास्ट मेरा मूव करेगा। क्लियर। अब क्या है, जब आई वाला पॉइंटर मेरा एक स्टेप फिर जाएगा तो स्टार्टिंग वाले जे वाला pointer starting to last move करेगा। यहाँ एक चीज हमें ध्यान रखना है, जो पॉइंटर है वो क्या करेगा, स्टार्टिंग टू लास्ट मूव करा सकते हैं या एक और चीज कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, सिंपल हम इसको स्टार्टिंग टू लास्ट मूव नहीं कराएंगे, हम आई प्लस वन, यानी अगर मेरा आई पे है तो जे वाला पॉइंटर ई ई तक मूव करेगा, यानी एक स्टेप आगे से मूव करेगा। और हम क्या करेंगे, जो भी मेरा होगा सबको एक वेरिएबल में, एरे में हम स्टोर करते चले जाएंगे। इसको इस तरह से समझिए, जैसे हम फर्स्ट टाइम काउंटिंग कर रहे हैं डब्लू को, तो डब्लू क्या हो जाएगा, डब्लू इक्वल टू हो जाएगा मेरा वन। नेक्स्ट टाइम क्या हो जाएगा, ई इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरा टू, टू टाइम है। फिर आपका एल इक्वल टू आपका हो जाएगा वन। फिर क्या हो जाएगा आपका, एक एक स्टेप जाएगा और लास्ट वाला ई इक्वल टू हो जाएगा मेरा वन। ये मेरा स्टोर होगा जब हम काउंटिंग करेंगे। तो एक चीज जो मेरा, हमें क्या निकालना है, मैक्सिमम ऑकरिंग कैरेक्टर। तो मैक्सिमम ऑकरिंग कैरेक्टर जो मैक्सिमम होगा वो मेरा ई का होगा, टू टाइम होगा। नेक्स्ट हमें काउंट नहीं आएगा, हम चूंकि मैक्सिमम को स्टोर करेंगे तो मैक्सिमम मेरा काउंट हो जाएगा। ये सिंपल लॉजिक है, क्लियर है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, दोनों लूप से हम क्या करेंगे, इसको प्रोग्राम करेंगे। पहले प्रोग्राम करते हैं और उसके बाद इसको हम समझेंगे कैसे कैसे आगे हम इसका लॉजिक यूज कर रहे हैं। सबसे पहले हम एक स्ट्रिंग डिक्लेयर करते हैं, string S T R equal to हम दे देते हैं ब्लैंक। फिर हम स्कैनर लगाएंगे, S C A N N N N E R scanner, S C equal to new scanner system dot in.
फिर हम मैसेज देते हैं यूजर को इनपुट करने के लिए, system dot dot println enter line of string, line of string user से इनपुट करवा लिए। इनपुट करवाने के बाद हमें क्या करना है, उसको स्टोर कर देते हैं, S T R equal to कर देते हैं एस सी डॉट नेक्स्ट। ये मेरा सिंपल हो गया। अब क्या करेंगे हम, सबसे पहले क्या करते हैं, जो स्ट्रिंग है उसको हम एक कैरेक्टर एरे में, कैरेक्टर एरे में उसको हम क्या करते हैं, बदल देते हैं। तो इसके लिए हम एक कैरेक्टर एरे डिक्लेयर करते हैं, स्ट्रिंग इक्वल टू हम कर देते हैं S T R dot to char array. Character array में हम क्या किए, स्ट्रिंग को बदल दिए। अब मेरा क्या है, स्ट्रिंग है वो एरे है जिसमें वेलकम अगर हम लिखते हैं तो डब्ल्यू ई एल एक एक पॉकेट में मेरा एरे में स्टोर हो गया। इसके बाद हमें क्या करना होगा, एक एरे डिक्लेयर करते हैं हम integer type q equal to new int str dot length. Array declare कर दिए इंटीजर टाइप। इसमें हम क्या करेंगे, उसके फ्रीक्वेंसी को, एक एक कैरेक्टर के फ्रीक्वेंसी को स्टोर करेंगे। सिंपल इसको समझेंगे। फर्स्ट मेरा डब्ल्यू का फ्रीक्वेंसी वन होगा, ई का फ्रीक्वेंसी टू होगा, एल का वन होगा, सी का वन होगा, ओ का वन होगा, एम का वन होगा, लास्ट वाला ई का भी वन होगा। हमें मैक्सिमम निकालना है, तो चूंकि ई में मेरा फर्स्ट टाइम टू स्टोर होगा तो मैक्सिमम को हम वहां प्रिंट कर देंगे। नेक्स्ट मैक्स नेक्स्ट ई का हमें फ्रीक्वेंसी में जाना ही नहीं है। तो इस लॉजिक से हम इसको बनाएंगे। अब क्या करते हैं, हम इंटीजर आई और जे दे देते हैं फॉर लूप के लिए, और एक फॉर लूप लगाते हैं for i equal to zero, i less than s string dot length, string dot gth length i plus plus, string dot यहाँ लेंथ फंक्शन हो गया, स्ट्रिंग डॉट लेंथ हो गया। अब क्या करना है हमें, तो सिंपल फ्रीक्वेंसी जो एरे है यानी आई पॉकेट यानी स्टार्टिंग वाला में हम वन स्टोर कर देते हैं। वन इसलिए स्टोर किए हैं क्योंकि हम आई प्लस वन से मूव कराएंगे इसको, तो मेरा क्या है जो पॉकेट है उसमें मेरा फर्स्ट वाला कैरेक्टर का ऑलरेडी काउंटिंग हो जाएगा, इसलिए हम उसमें हर पॉकेट में वन स्टोर करते जाएंगे। स्टोर हो गया फर्स्ट, जैसे ही नेक्स्ट मेरा मिलेगा वहां पे टू हो जाएगा। तो हम फॉर लूप लगाते हैं, for j equal to zero, j less than string dot length j plus plus. Simple हो गया। अब क्या करेंगे हम, string if string i equal to equal to string j and string i not equal to हम कर देते हैं not equal to space. अब इसको समझते हैं हम, string i equal to equal to j जैसे ही होगा हम क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी में जो है उसको हम प्लस प्लस कर देंगे एक, और दूसरा स्ट्रिंग हम तो फ्रीक्वेंसी में प्लस कर दिया। दूसरा मेन चीज क्या है, अगर स्पेस आता है तो स्पेस को हम काउंटिंग नहीं करेंगे, इसलिए तो हम वहां पे नॉट इक्वल टू लगा दिए हैं। स्पेस को हमें फ्रीक्वेंसी नहीं काउंट करना है, उसका ऑलवेज फ्रीक्वेंसी मेरा वन रहेगा, इसलिए उसको हम इंक्रीज नहीं करेंगे। इसलिए तो जब हम लाइन ऑफ स्ट्रिंग इनपुट करेंगे तो उसमें एक से ज़्यादा स्पेस होगा और उस कंडीशन में क्या होगा, मेरा जो मेन जो मैक्सिमम कैरेक्टर है वो नहीं काउंट होके स्पेस काउंट हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, क्यू आई प्लस प्लस एक उसके हम इंक्रीज कर दिए वैल्यू को। इंक्रीज करने के बाद ये मेरा पूरा फ्रीक्वेंसी क्या होगा, जो भी कैरेक्टर का है वो मेरा स्टोर होता चला गया। अब हम क्या करेंगे, इंटीजर टाइप मैक्स वेरिएबल ले लेते हैं और इसमें हम जीरो, यानी फर्स्ट वाला जो मेरा फ्रीक्वेंसी है फर्स्ट कैरेक्टर का, उसको हम क्या किए मैक्स में स्टोर कर दिए। अब हम कंडीशन क्या लगाए, सॉरी पहले हम एक लूप लगाएंगे जो मेरा फ्रीक्वेंसी वाला एरे के स्टार्टिंग टू लास्ट मूव करेगा। तो हम देंगे i equal to zero, i less than F R E Q dot length i plus plus. Simple हो गया। कंडीशन लगा देते हैं हम एक, क्या, इफ मैक्स, मैक्सिमम में जो वैल्यू है वो क्या है, सॉरी मैक्स होगा यहाँ पे, मैक्सिमम में जो वैल्यू है वो फ्रीक्वेंसी में जो वैल्यू है उससे छोटा है, यानी मैक्सिमम का वैल्यू अगर फ्रीक्वेंसी से वैल्यू से छोटा है, इसका मतलब क्या होगा, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी का वैल्यू होगा। उस कंडीशन में क्या करो आप, M A X equal to कर दो एफ आर ई क्यू, उसको मैक्स में स्टोर कर दो, ठीक है। और एक चीज हमें करना है, मैक्सिमम जो कैरेक्टर है उसको चूंकि हमें प्रिंट करना है, तो ये हम नंबर ऑफ टाइम उसका हम रिपीटेशन को दे रहे हैं। हम क्या करेंगे, एक और वेरिएबल डिक्लेयर कर देते हैं, चार मैक्स चार, मैक्स चार एक हम वेरिएबल डिक्लेयर कर दिए, और इसमें हम क्या करेंगे, स्टोर कर देते हैं मैक्स चार इक्वल टू हम कर देंगे स्ट्रिंग आई, जो मेरा सबसे रिपीटेड, जो सबसे ज़्यादा रिपीटेड कैरेक्टर है उसको हम स्टोर कर दिए मैक्स चार स्ट्रिंग में। अब क्या करेंगे, जो हम क्या कर सिंपल एक आउटपुट देंगे, system dot out dot println maximum repeat char equal to हम कर देते हैं मैक्स चार plus number of time equal to कर देते हैं हम मैक्स। इसको हम सबसे पहले तो कंपाइल कर लेते हैं, मैक्स चार, मैक्स चार, इसको हम क्या करते हैं, पहले यहाँ पे एरर दे रहा है तो इसलिए तो हम वैल्यू इनिशियलाइज नहीं किए हैं, स्ट्रिंग जीरो यानी फर्स्ट वाला कैरेक्टर को हम स्टोर कर दिए। क्लियर, अब मेरा एरर नहीं देगा। अब इसको हम कंपाइल कर लेते हैं और रन करके देखेंगे इसको। Welcome to computer revival. तो रिवाइवल में आप देख सकते हैं ई मेरा नंबर ऑफ टाइम जो रिपीट हुआ है वो फाइव, इससे ज़्यादा रिपीटेड कैरेक्टर आपको वेलकम टू Computer Revival में नहीं मिलेगा। तो जो मैक्सिमम कैरेक्टर जो रिपीट हुआ है वो मेरा ई है। लॉजिक क्या है? लॉजिक हम सिंपल लॉजिक है, दो पॉइंटर लिए हैं, एक पॉइंटर मेरा आउटर फॉर लूप से रहेगा, दूसरा इनर फॉर लूप से रहेगा। आउटर फॉर लूप जब मेरा एक स्टेप पे रहेगा तो और एक हम एरे लिए हैं जिसमें हम उसको रिपीटेड जितना बार रिपीट हुआ उसको एक ही कैरेक्टर को स्टोर करेंगे। क्लियर है? फर्स्ट हम चूंकि आई प्लस वन से जे को मूव कर रहे हैं, यानी जे का पोजीशन मेरा क्या है, ई पे है, इसलिए हम क्या नेक्स्ट कैरेक्टर पे है आई प्लस वन पे है। अगर जैसे आई आपका डब्ल्यू पे है तो जे का पोजीशन ई पे है, तो चूंकि आई पे डब्ल्यू मेरा सिंगल टाइम ऑलरेडी काउंट है, उसको काउंट नहीं करना है, वन टाइम है ही, उस कंडीशन में हम क्या किए हैं, फ्रीक्वेंसी में वन पहले ही स्टोर करते गए हैं। कहाँ पे, तो मेरा जो फॉर लूप है आउटर फॉर लूप उसके बाहर में ही देख सकते हैं आप फ्रीक्वेंसी इक्वल टू वन कर दिए, यानी फर्स्ट में स्टोर वन कर दिए हैं। एक से ज़्यादा जब जिस कंडीशन में आएगा उस कंडीशन में क्या करना है, काउंटिंग क्या करें है, जैसे ही हम एक चेकिंग लगाए हैं if string I equal to equal to string J, यानी इक्वल है, उस कंडीशन में क्या करो, और एक चीज और चेक करना है, वो मेरा स्पेस नहीं है, उस कंडीशन में उस जो पोजीशन पे है एरे का वहां पे क्या करो, वन इंक्रीज कर दो, यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ एरे का टू कर दो, वन के जगह टू हो गया। फिर क्या करें, ऐसे ही जैसे जितना बार काउंटिंग होगा वो मेरा इंक्रीज होके वो मेरा क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी ऑफ एरे इंक्रीज होता जाएगा, नंबर ऑफ टू रहेगा तो टू, फोर रहेगा तो फोर, फाइव, इस तरह। नेक्स्ट जब जाएगा आपका एल होगा तो एल सिंगल टाइम काउंट हो गया, चूंकि रिपीट नहीं है उस कंडीशन में नहीं होगा उसका काउंटिंग। सी सिंगल टाइम है, रिपीट नहीं है तो इसमें भी वन ही रह जाएगा। ओ सिंगल टाइम है, रिपीट नहीं है तो वन रह जाएगा। एम सिंगल टाइम है, जैसे ही ई आएगा तो ई भी आपका सिंगल टाइम ही रिपीट काउंटिंग होगा। किस लिए, तो चूंकि ये मूव ही नहीं होगा, हम आई प्लस वन से मूव करा रहे हैं, यानी आई का आई का पोजीशन जब ई पे रहेगा तो क्या हो जाएगा आपका जी का पोजीशन आई प्लस वन पे आ जाएगा, यानी आउट ऑफ रहेगा। उस कंडीशन में क्या होगा, सिंपल कोई काउंटिंग लूप मेरा बंद ही रहेगा और आई का जो नेक्स्ट ई है उसका काउंटिंग वन ही रह जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा, मेरा जो फर्स्ट ई है वो काउंटिंग टू होगा और लास्ट ई का काउंटिंग वन होगा। तो नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी हम जब देखेंगे जो मैक्सिमम है वो मेरा फर्स्ट ई का है, तो उसको हम सिंपली स्टोर कर स्टोर कर दें, ये प्रिंट कर सकते हैं जो मैक्सिमम मेरा किसका है। इसके लिए हम क्या किए हैं, सिंपल एक लॉजिक लगाए हैं, इफ क्या अगर मैक्सिमम में हम फर्स्ट कैरेक्टर के जो फ्रीक्वेंसी है उसको स्टोर कर दिए हैं, उससे अगर कोई भी बड़ा कैरेक्टर मेरा फ्रीक्वेंसी का मिलता है तो उसको मैक्सिमम में स्टोर कर दो, तो उससे मेरा मैक्सिमम जो नंबर ऑफ रिपीटिंग सबसे ज़्यादा जो है उसका नंबर ऑफ रिपीटेशन प्रिंट आ जाएगा। और जिस पोजीशन पे मेरा आ रहा है नंबर ऑफ रिपीटेशन, उस पोजीशन को हम क्या किए हैं, max char equal to string I, यानी स्ट्रिंग आईथ पोजीशन पे जो स्ट्रिंग के एरे के कैरेक्टर है वो मेरा सबसे ज़्यादा रिपीट हुआ है, उसको हम प्रिंट कर देंगे। इस तरह हम जो मैक्सिमम रिपीटेड कैरेक्टर को हम प्रिंट कर सकते हैं। Thanks friend, please subscribe my channel and share video. अगर आप किसी प्रोग्राम में हेल्प चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में Facebook Instagram का लिंक है, इसके अलावा आप Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं।